Welcome to the reliableacademy. My name is Rahul Tiwari, director and founder of reliableacademy. Hello दोस्तों, कैसे हैं आप? कोरोना जैसी इस महामारी में आप सभी स्वस्थ ही होंगे और ईश्वर से हम कामना करते हैं कि आप सभी, हम सारे भारतीय और विश्व जल्द से जल्द स्वस्थ हों। reliableacademy पर मैं आज अपनी एक नई वीडियो अपलोड करने जा रहा हूं। जिन्होंने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा, वेलकम, और वीडियो को लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए हम अपनी वीडियो को कंटिन्यू करेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा INDIAN POLITY, और इस INDIAN POLITY पर मैं कंटिन्यू वीडियो बनाऊंगा ताकि आपका ये INDIAN POLITY subject बहुत अच्छे से तैयार हो जाए। Doctor APJ Abdul Kalam Azad sir, सभी को मालूम है, एलेवेंथ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इनका कहना है, if you want to shine like a sun first burn like a sun. यदि आपको सूर्य की तरह चमकना है तो आपको सूर्य की तरह जलना भी होगा। तो इनको एक बार नमन, और हम अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। हमारा आज का अपना टॉपिक है INDIAN POLITY, भारत की राजव्यवस्था। एग्जाम की दृष्टि से ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन निकलते हैं। एमपीपीएससी, मेंस में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इसका पार्ट है। देखिए, आपको दो इमेज दिख रहे होंगे, एक साइड है संसद भवन और एक साइड है चौंसठ योगिनी मंदिर। तो साफ-साफ दिख रहा है, हमारा जो संसद भवन दिल्ली का है वो चौंसठ योगिनी मंदिर मुरैना मध्य प्रदेश से लिया गया है इसका प्रारूप। तो ये क्वेश्चन एक जीके में बन सकता है कि भारत का संसद भवन का प्रारूप कहाँ से लिया गया है, तो चौंसठ योगिनी मंदिर मुरैना से लिया गया है। दोस्तों, ये जो वीडियो है INDIAN POLITY या भारत की राजव्यवस्था की वीडियो है कि हमें भारत की राजव्यवस्था को किस प्रकार से पढ़ना है। इस वीडियो में मैंने ज़्यादा कुछ पढ़ाया नहीं है, सिर्फ आपको सब्जेक्ट समझाया है कि हमें INDIAN POLITY को किस प्रकार से पढ़ना है। और आगे आने वाली वीडियो में INDIAN POLITY का मैं विस्तार से वर्णन करूंगा। ये सीरीज हमारी कम से कम पंद्रह दिन तक चलेगी। पंद्रह दिन में आपकी INDIAN POLITY कंप्लीट हो जाएगी यदि आप निरंतर घर पे भी पढ़ाई करते हैं तो। चलिए नेक्स्ट स्लाइड। देखो, INDIAN POLITY या भारतीय राजव्यवस्था सबसे पहले होती क्या है, ठीक है। तो INDIAN POLITY या भारतीय राजव्यवस्था का मतलब है भारत की राजव्यवस्था। INDIAN POLITY में टोटल मैंने इलेवन पिलर रखे हुए हैं। इन इलेवन पिलर को एक बार हमें देखना है कि क्या होते हैं ये इलेवन पिलर, और ये इलेवन पिलर जिसके कंप्लीट हैं मतलब INDIAN POLITY सारी कंप्लीट है। तो INDIAN POLITY या भारतीय राजव्यवस्था का फर्स्ट पिलर है कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क या संवैधानिक ढांचा। तो हमें सबसे पहला पिलर पढ़ना होगा संवैधानिक ढांचा। दूसरा पिलर है सिस्टम ऑफ अ गवर्नमेंट।
तीसरा पिलर है सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब केंद्र सरकार। चौथा पिलर है स्टेट गवर्नमेंट मतलब राज्य सरकार। पांचवा पिलर है लोकल गवर्नमेंट, स्थानीय सरकार। स्थानीय सरकार का मतलब है, देखो केंद्र सरकार और राज्य सरकार आपको पता है, स्थानीय सरकार का मतलब है पंचायती राज व्यवस्था और नगर पालिका। छठवां पिलर है union territories and special areas, मतलब केंद्र शासित प्रदेश और कुछ विशेष एरिया, विशेष क्षेत्र। अपना अगला पिलर है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, संवैधानिक निकाय। नेक्स्ट पिलर है नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज। अगला पिलर है अदर कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन। अगला पिलर है पॉलिटिकल डायनामिक्स, राजनैतिक गतिशीलता। और फिर है वर्किंग ऑफ अ कॉन्स्टिट्यूशन। जैसा कि हमने चर्चा की है कि हमें 11 पिलर पर हमें INDIAN POLITY पढ़नी होगी, तो उसका फर्स्ट पिलर है कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क में कुल 11 भाग हैं। इन 11 भाग में पहला भाग है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, मतलब ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का मतलब है रेगुलेटिंग एक्ट से स्टार्ट हुई है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, और उससे और पहले हम जाएं तो 1600 ईस्वी में महारानी एलिजाबेथ से ये ऐतिहासिक पृष्ठभूमि स्टार्ट होगी। तो इसके बारे में हम आगे डिटेल में चर्चा करेंगे। अभी तो मैं क्या करूंगा, आ, जितना भी, जितने भी ये पार्ट हैं, अभी तो मैं क्या करूंगा, जितने भी ये पार्ट हैं इन पार्ट में एक लाइन जोड़ के आपको, आ, टॉपिक की ओर ले जाएंगे कि हमें इसके अंदर पढ़ना क्या है। तो ऐतिहासिक भू-, जैसे ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से आप समझ गए हैं कि हमें शुरुआत करनी होगी 1600 ईस्वी से, महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने जो चार्टर दिया था वहां से। इसके बाद अगला है मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का निर्माण। संविधान का निर्माण मतलब 1946, 1946 में संविधान सभा का गठन हुआ था। फिर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष बने हुए थे, फिर स्थायी अध्यक्ष बने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये हो जाएगा आपका संविधान का निर्माण, हमारे संविधान का निर्माण कैसे हुआ है। अगला है साइलेंट फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान बनने में संविधान की प्रमुख विशेषताएं, हमने कहां कहां से स्रोतों को लिया, इसमें आ जाएगा। फिर अगला है preamble of the constitution. Preamble या भारत की प्रस्तावना बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है।
फिर नेक्स्ट है यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, संघ एवं इसका क्षेत्र। भारत में कुल संघराज्य क्षेत्र और इसके क्षेत्र, संघराज्य क्षेत्र टोटल नौ है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बाद। नेक्स्ट सिटीजनशिप क्लियर हुआ है कि भारत की नागरिकता हमें कैसे पढ़नी है। फंडामेंटल राइट्स, मूल अधिकार जो अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं, इनको भी हमें अच्छे से पढ़ना है। Directive principle of state policy, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत आयरलैंड से लिए गए हैं, महात्मा गांधी का हृदय बोलते हैं इन्हें लोग। फंडामेंटल ड्यूटीज या मौलिक कर्तव्य, इनको हम जानेंगे क्या होते हैं मौलिक कर्तव्य, रूस के संविधान से लिए गए हैं। और important amendment of the constitution, संविधान संशोधन, किसी भी संविधान को हम संशोधन भी कर सकते हैं संसद द्वारा, उसके बारे में बताया जाएगा। Basic structure of the constitution, संविधान की मूल संरचना। तो सेकंड पिलर है system of a government. System of a government में पार्लियामेंटल सिस्टम है, संसदीय व्यवस्था जिसे हम कहते हैं, जो कि ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। भारत में संसद है, उसमें दो सदन है, लोकसभा और राज्यसभा। नेक्स्ट है फेडरल सिस्टम, संघीय व्यवस्था, भारत राज्यों का एक संघ है। अगला है सेंटर स्टेट रिलेशन, केंद्र और राज्य संबंध। फिर है इंटर स्टेट रिलेशन, अंतरराज्यीय संबंध। और अगला है इमरजेंसी प्रोविजन, आपातकालीन प्रावधान। तो ये हो जाएगा हमारा सेकंड पिलर। थर्ड पिलर है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट में हम राष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट या उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, केंद्रीय मंत्री परिषद और कैबिनेट कमिटीज, मंत्रिमंडलीय समिति पर चर्चा करेंगे। फिर संसद, संसदीय समितियां, संसदीय मंच, संसदीय समूह, उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट, न्यायिक समीक्षा, न्यायिक सक्रियता और जनहित याचिका पर हम चर्चा करेंगे। तो थर्ड पिलर में टोटल तेरह टॉपिक हैं: राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, मंत्रिमंडलीय समितियां, संसद, संसदीय समितियां, संसदीय मंच, संसदीय समूह, उच्चतम न्यायालय, न्याय, न्यायिक समीक्षा, न्यायिक सक्रियता, जनहित याचिका। नेक्स्ट पिलर है स्टेट गवर्नमेंट, जो कि है हमारा फोर्थ पिलर। स्टेट गवर्नमेंट में सबसे पहले हमें गवर्नर यानी राज्यपाल को पढ़ना होगा। इसके बाद चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री को पढ़ना होगा। फिर है स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या था और स्टेट गवर्नमेंट में क्या था, तो वहां क्या था, सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, यहाँ पे स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। फिर स्टेट लेजिस्लेचर, राज्य विधानमंडल, हाई कोर्ट, वहां सुप्रीम कोर्ट था, यहाँ हाई कोर्ट है। सब ऑर्डिनेट कोर्ट, अधीनस्थ न्यायालय, special status of Jammu Kashmir जो कि अब हट चुका है 370, पहले इसको पढ़ते थे हम। Special provision for some state, कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान। तो हमारा चौथा पिलर ऐसे तैयार होगा, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, राज्य मंत्री परिषद, राज्य विधानमंडल, उच्च न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय, जम्मू कश्मीर, कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान। हमारा जो फिफ्थ पिलर है वो है लोकल गवर्नमेंट या स्थानीय सरकार। जब मैं INDIAN POLITY के 11 पिलर बता रहा था तब आपको बता चुका था कि इसमें दो आते हैं, पंचायती राज और नगर निगम या नगर पालिकाएं। हमारा छठवां स्तंभ या पिलर है union territories and special areas, केंद्र शासित प्रदेश और विशेष क्षेत्र। इसमें हम केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में पढ़ेंगे और साथ में विशेष क्षेत्र का आशय है अनुसूचित एवं जनजातीय क्षेत्रों के बारे में भी पढ़ेंगे इस स्लाइड में हम। तो ये हमारा छठवां पिलर कंप्लीट होता है। हमारा सातवां और सेवेंथ पिलर है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज, संवैधानिक निकाय। ये बहुत इंपॉर्टेंट पिलर है। सातवां और आठवां दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट पिलर हैं, क्योंकि सातवें और आठवें पिलर से पीएससी, एमपीपीएससी प्री में कुछ टॉपिक दिए गए हैं, तो इनको बहुत अच्छे से हमें पढ़ना है। तो सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, संवैधानिक निकाय के अंदर कुछ भाग हैं, कौन-कौन से भाग हमें पढ़ना है एक बार हम इनको देख लेते हैं। फर्स्ट है इलेक्शन कमीशन, चुनाव आयोग। अभी तरह-तरह के चुनाव हो रहे हैं और विभिन्न जगहों पर हो रहे हैं, तो हमें अच्छे से मालूम है इलेक्शन कमीशन क्या होता है या निर्वाचन आयोग या चुनाव आयोग क्या होता है। यह एक संवैधानिक निकाय है। इसके बाद यूनियन पब्लिक सर्विसेज, इसके बाद यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग। अगला भाग है स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, राज्य लोक सेवा आयोग। फाइनेंस कमीशन, वित्त आयोग। नेशनल कमीशन फॉर एससीज, अनुसूचित जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग। नेशनल कमीशन फॉर एसटीज, अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग।
नेशनल कमीशन फॉर एसटीज, अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग, Special officer for linguistic minorities, भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी, Comptroller and auditor general of India, short में कैग, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, अटर्नी जनरल ऑफ इंडिया, भारत के महान्यायवादी, advocate general of the state, राज्य का महाअधिवक्ता। तो संवैधानिक निकाय में कुछ ये कमीशंस हैं, इनको हमें अच्छे से पढ़ना होगा। आगे है अपना आठवां पिलर जो कि नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है, असंवैधानिक संस्था। उसके अंतर्गत पहला है नीति आयोग, दूसरे नंबर पे है NHRC, national human right commission, राष्ट्रीय मानवाधिकार कमीशन। अगला भाग है स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन, राज्य मानवाधिकार आयोग। इनको हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे इन आयोगों को। फिर सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, केंद्रीय सूचना आयोग। इसके बाद है स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, राज्य सूचना आयोग। सीवीसी, केंद्रीय सतर्कता आयोग, central vigilance commission, central bureau investigation, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो, लोकपाल एंड लोकायुक्त। तो नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में हमें ये आठ भाग पढ़ना है। इन आठ भागों को हमें अच्छे से पढ़ना है। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की ओर और, और नाइन्थ पिलर, नौवां पिलर है अदर कॉन्स्टिट्यूशनल डायमेंशन। इसमें सबसे पहले सहकारी समितियों को पढ़ना पड़ेगा, राजभाषा, लोक सेवाएं, अधिकरण, सरकार के अधिकार तथा दायित्व, हिंदी भाषा में संविधान का प्राधिकृत पाठ और विशिष्ट वर्गों से संबंधित विशेष प्रावधान। दसवां पिलर है पॉलिटिकल डायनामिक्स। पॉलिटिकल डायनामिक्स में राजनैतिक दल, निर्वाचन, मतदान व्यवहार, चुनाव कानून, चुनाव सुधार, दल परिवर्तन कानून, दबाव समूह, प्रेशर ग्रुप्स, राष्ट्रीय एकता, और विदेश नीति के बारे में हम पढ़ेंगे। हमारा ग्यारहवां पिलर है वर्किंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान की कार्यप्रणाली। National commission to review the working of the constitution, संविधान की कार्यप्रणाली की समीक्षा करने के लिए राष्ट्रीय आयोग। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी ये वीडियो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलिएगा आप। और ऐसी एजुकेशनल पर्पस की वीडियो आपको यहाँ reliableacademy पर मिलेंगी और इसके आगे की वीडियो डिटेल में मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसमें बताऊंगा। reliableacademy में आप सभी का स्वागत है। ये थी हमारी INDIAN POLITY पर वीडियो। इस, इस वीडियो में बताया गया है कि हमें सब्जेक्ट INDIAN POLITY कैसे पढ़ना है, जो कि टोटल 11 पिलर पर डिपेंड है। और इन 11 पिलर को नेक्स्ट वीडियो में एक एक करके मैं एक एक पिलर को नेक्स्ट वीडियो में बहुत अच्छे से मैं समझाऊंगा।